सभी को सुप्रभात। संस्कृत श्लोक भंग Podcast में आपका स्वागत है। आज हम कुछ संस्कृत नीति श्लोकों का पाठ करने जा रहे हैं।
साथ ही इन श्लोकों के अर्थ और वास्तविक जीवन में उनके प्रभाव या समानता और उनके नैतिक अर्थ पर चर्चा करेंगे।
तो बिना किसी देरी के चलिए श्लोकों से शुरू करते हैं।
आलस्यं हि मनुष्याणां शरीरस्थो महान् रिपुः। नास्त्युत्तमसमो बन्धुः यं कृत्वा न विसीदति।
आइए देखें कि ये श्लोक वास्तव में क्या अर्थ दर्शाते हैं।
आलस्य वास्तव में मानव शरीर में रहने वाला सबसे बड़ा दुश्मन है। हमारे परिश्रम जैसा कोई मित्र नहीं है जो हमें कभी दुख नहीं देता। ये हमें बताता है कि अगर कोई व्यक्ति आलसी है तो वह कोई भी काम नहीं कर पाएगा, जबकि जब वह अपना काम कर रहा होता है तो उसे खुशी महसूस होती है, क्योंकि उसे पता है कि वह इसे पूरा करने के बाद मुक्त हो जाएगा। इसलिए हमें आलसी नहीं होना चाहिए।
क्या आपने दैनिक जीवन में कभी ऐसा कुछ अनुभव किया है?
हाँ, मैंने अपने भाई को भी दिन भर आलसी रहते हुए, बिस्तर पर लेटे हुए, मोबाइल देखते हुए और फ़ोन पर गेम खेलते हुए देखा है और अब उसका गृह कार्य बचा हुआ है।
क्या शानदार अर्थ है। तो दोस्तों, याद रखें कि आलसी मत बनो। पापानि वारयति योजयति हिताय। गुह्यं निगूहति गुणान् प्रकटीकरोति। आपद्गतं च न जहाति। तदति काले सन्मित्रलक्षणमिदं प्रवदन्ति सन्तः। एक अच्छा दोस्त आपको गलत काम करने से रोकता है, बल्कि वह हमें सलाह देता है। वह हमारे रहस्य को छुपाता है, बल्कि दूसरों को आपके बारे में अच्छी बातें बताता है। मदद के समय हमारी मदद करता है और कभी हमारा भरोसा नहीं तोड़ता। ये एक अच्छे दोस्त की निशानी है।
बुरी संगत से दूर रहने के लिए एक अच्छे दोस्त के गुणों को जानना चाहिए।
हाँ, मेरी भी एक अच्छी दोस्त है। उसमें ऐसे सारे गुण हैं और वह हमेशा मेरी मदद भी करती है। जब मुझे कोई गृह कार्य या स्कूल के काम में मदद की ज़रूरत होती है तो वह मेरी मदद करती है।
अच्छा, ये तुम्हारी दोस्त कौन है?
तुम ही मेरी वह दोस्त हो।
हमें उम्मीद है कि आप लोगों को यह पॉडकास्ट पसंद आया होगा।
अगली बार तक अलविदा।